आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब क्लासेस पे। आज हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़ेंगे, जो कि जैसे कि प्रश्न आता है time and work से रिलेटेड, जिसमें कि कुछ आदमी या महिलाएँ किसी काम को कुछ दिन में करती हैं, फिर एक और कंडीशन दे देता है कि पांच आदमी या छः महिलाएं इसी काम को कुछ अलग दिन में करती हैं। तो इसके बेस पे जो भी क्वेश्चंस बनते हैं उनका कंसेप्ट हम जानेंगे कि इन क्वेश्चनों को हम कैसे इजीली सॉल्व करें अपने इस एग्जाम में। तो चलिए हम अपने इस क्लास को स्टार्ट करते हैं और ये रहे आपके स्क्रीन पे क्वेश्चंस। चलिए हम इन क्वेश्चनों को सॉल्व करते हैं। आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन रहा पहला, यहाँ पर टेन मैन, ठीक है, कितने दिन में करेंगे? अगर सिक्स मैन और आठ मैन मिलके किसी काम को दस दिन में करते हैं और थर्टीन मैन यानी तेरह आदमी और चौबीस वुमेन्स मिलके उसी काम को चार दिन में करती हैं, ठीक है। इसी प्रकार सेकंड क्वेश्चन है कि पाँच मैन और सिक्स बॉय मिलके किसी काम को छः दिन में, फिर अगली बार फोर वुमेन और एक बॉय मिलके उसी काम को चौदह दिन में करते हैं, फिर थ्री मैन और फाइव बॉय उसी काम को नाइन दिन में करते हैं। तो आपको बताना है टू मैन और थ्री बॉय कितने दिन में करेंगे, ठीक है, यहाँ तक बातें हैं। और इसी प्रकार थर्ड क्वेश्चन आपका फोर गर्ल्स फाइव बॉय मिलके ट्वेंटी डे में, फिर एट गर्ल फोर बॉय मिलके सिक्सटीन डे में, तो दो गर्ल्स और दो बॉय मिलके उसी काम को, एक ही काम है, जैसे कि इन्होंने ट्वेंटी डे में किया कोई काम था, फिर उसी काम को उन्होंने सोलह दिन में कर दिया, काम यहाँ पे चेंज नहीं होगा, वो फिक्स है, ठीक है, एक ही काम है, कुछ भी हो सकता है। सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा आपका, तो हम कैसे कर सकते हैं? हम बोल सकते हैं कि एक मैन यानी जो एक मैन है वो एक दिन में, मैंने बोल दिया कि वो एक दिन में एक्स यूनिट करता है, क्या करता है? एक्स यूनिट, ठीक है। उसी प्रकार एक वुमेन एक दिन में कितना करती है? वाई यूनिट। यूनिट का मतलब वो कुछ हिस्सा होगा, एक्स पार्ट वाई पार्ट, ठीक है, एक्स यूनिट और वाई यूनिट। तो सीधे मैं बोलता कि अगर वो दस दिन काम कर रहे हैं, ठीक है, तो एक मैन दस दिन में कितना करेगा? टेन एक्स, और वुमेन कितने करेंगे? टेन वाई, ठीक है। तो यहाँ पर कितने मैन है? छः मैन, तो छः मैन का मतलब सिक्सटी एक्स हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक मैन दस दिन में टेन एक्स करेगा और एक वुमेन दस दिन में कितना करेगी? टेन वाई। तो यहाँ पे छः मैन है तो सिक्सटी एक्स टोटल काम होगा, plus eight women, eight women का मतलब एट टेन जा एट्टी वाई। क्यों? क्योंकि एक वुमेन दस दिन में टेन वाई काम करेगी, ठीक है। वाई मतलब यूनिट्स है, यानी एक्स यूनिट कुछ उसका पार्ट कर रही है, ए बोल सकते हो आप, बी बोल सकते हो, ठीक है। इतना टोटल आपका काम आ गया यूनिट में, क्लियर। फिर इसी प्रकार आपका थर्टीन मैन, तो थर्टीन मैन का फोर फिफ्टी टू एक्स, और यहाँ पे क्या हो जाएगा? चौबीस चौके छियानवे। कैसे समझते हैं आप देखिए, एक मैन एक दिन में एक्स यूनिट, एक्स यूनिट, ठीक है, तो ये मैंने टेन डे में बताया, टेन डे में कितना होगा? इतना, यानी एक डे में इतना यूनिट्स, ठीक है, टेन डे में इतना, अगर फोर डे में निकालना हो तो क्या होता? फोर एक्स फोर वाई, ये एक एक मैन की मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देखोगे थर्टीन मैन है, तो थर्टीन मैन का मतलब एक मैन एक दिन में चार यूनिट, ठीक है, सॉरी एक मैन एक दिन में एक्स यूनिट, तो चार दिन में चार एक्स यूनिट, तो तेरह चौके बावन लिखा मैंने, फिर चौबीस चौके छियानवे, ठीक है। ये टोटल यूनिट्स वर्क आ गया। तो आप ध्यान से देखोगे कि दोनों काम क्या होंगे, इक्वल होंगे, क्योंकि काम तो एक ही है ना। अगर आप आदमी कम बेसी करो काम तो वही होगा, यूनिट तो वही आएगा, यानी दोनों यूनिट सेम है, यानी दोनों आपस में क्या है, इक्वल है। तो इक्वल है तो क्या हो जाएगा, देखो sixty x eighty y fifty two x plus ninety six y, यहाँ से ये आएगा तो एट एक्स बचेगा और ये इधर जाएगा तो sixteen y, finally x y y क्या होगा आपका टू बाई वन, समझ सकते हो। यानी एक्स एक दिन में कितना कर रहा है, टू यूनिट्स, सॉरी एक्स का मतलब टू यूनिट्स और वाई का मतलब एक यूनिट, हम ये बोल सकते हैं, ठीक है। यानी आप ध्यान से देखो एक मैन दो यूनिट्स काम कर रहा है और एक वुमेन एक यूनिट्स, बोल सकते हैं ना, क्योंकि एक वुमेन एक दिन में एक यूनिट्स और एक मैन दो यूनिट्स। तो आप यहाँ पर देखोगे कि जो मैन है वो मैन वुमेन से मोर एफिशिएंट है, दो गुना है, क्योंकि वो एक दिन में दो गुना काम कर दे रहा है, ठीक है, समझ रहे बात को, ठीक है। तो यहाँ पर आप ध्यान से बोल सकते हो क्या, ये जो सिक्स मैन है और एट वुमेन है, ठीक है, ये वाला कंसेप्ट यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं कि जो ये एट वुमेन है ना, ये एट वुमेन कितने मैन के बराबर हो जाएंगे, अगर ध्यान से समझो तो, क्योंकि एक मैन एक दिन में दो यूनिट कर रहा है और एक वुमेन एक दिन में एक यूनिट, तो अगर दो वुमेन होती तो एक मैन के बराबर काम करती, दो वुमेन होती तो एक मैन के बराबर काम करती, इसका मतलब ये आठ वुमेन है तो ये चार मैन के बराबर होंगी, ठीक है। तो फाइनली हम यहाँ से क्या बोल देंगे, टोटल टेन मैन के बराबर ही वर्क होगा इनका, छः चार दस, क्योंकि ये चार मैन के बराबर होगा आठ वुमेन का काम, यही तो बोलेंगे, क्योंकि मैन दो गुना है उससे ज़्यादा काम कर रहा है दो टाइम्स, ठीक है। तो चार छः दस, तो दस मैन, ठीक है, दस मैन किसी काम को कितने दिन में कर रहे हैं, दस दिन में, ठीक है। तो एक मैन कितने दिन में करेगा, सौ दिन में, और टेन से आपको डिवाइड कर देना है, तो फाइनली आपका आंसर कितना आ जाएगा, टेन डे, ठीक है। बातें क्लियर, ठीक है। आप समझ रहे हो कैसे करेंगे। अगर देखो आप इतना ये नहीं सोचना चाहते हो तो आपका ये एक्स दो आया है, वाई वन आया, ठीक है। तो आप सिंपल सी बात है, आप क्या करो कि टोटल वर्क निकाल लो कितना है, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू दो रख दो यहाँ पे, इसमें दो रख दो, एक्स की वैल्यू दो तो एक सौ बीस और यहाँ पे क्या है एट्टी वाई, तो यहाँ पर अस्सी रख दो, ठीक है। तो टोटल काम कितना हो गया, दो सौ यूनिट हो गया, ठीक है। यहाँ पर कितने मैन है, दस मैन है, ठीक है। कितने मैन है, दस मैन। एक मैन एक दिन में कितना कर रहा था, दो यूनिट्स, कितना कर रहा था, दो यूनिट्स। एक मैन एक दिन में दो यूनिट्स, तो दस मैन एक दिन में कितना करेंगे, बीस यूनिट, तो बीस से इसको डिवाइड कर दो, तभी तो आपका डे आएगा भाई दस दिन। तो ऐसा भी आप सोच सकते हो, ऐसे भी सोच सकते हो, ठीक है। इसमें मैंने क्या किया, वुमेन्स को मैन बना दिया, तो छः चार दस मैन, ठीक है। तो दस मैन किसी काम को दस दिन में कर रहे हैं तो एक मैन कितने दिन में करेगा, सौ दिन में, क्योंकि एक मैन होगा तो ज़्यादा टाइम लगेगा, सौ दिन में। और कितने मैन का पूछा है, दस मैन का, तो दस से डिवाइड कर देंगे दस दिन, ठीक है। अगर आप एक्स और वाई निकाल लेते हो, एक्स और वाई की वैल्यू पुट कर दो, टोटल काम आपका दो सौ यूनिट, ठीक है। तो यहाँ पर दस मैन की बात हो रही है, तो एक मैन एक दिन में दो यूनिट, तो दस मैन एक दिन में बीस यूनिट, यानी एक दिन में बीस यूनिट खत्म हो जाएगा दस मैन के द्वारा, तो बीस से डिवाइड कर दो, that is your final answer, ठीक है।
अब एक और तरीका है, आपने ये तरीका सीखा, इसका अलग तरीका भी हम यूज कर सकते हैं, वो जानते हैं क्या है, क्या होगा। यहाँ पर आप देख रहे हो कि दस दिन है, ये चार दिन है, ठीक है, दस दिन है, चार दिन है, ठीक है। तो मैं इसके हेल्प से ये बोल सकता हूँ कि टोटल काम कितने का होगा, बीस का होगा, बोल सकता हूँ। एलसीएम निकाल लूँगा, यानी बीस यूनिट का टोटल काम है, इतना बात क्लियर हो गया, ठीक है। इस एलसीएम से मैं बता दिया। तो बीस यूनिट कौन कौन कर रहा है, छः मैन और आठ वुमेन, कितने कर रही हैं, बीस यूनिट। कितने दिन में, दस दिन में। कितने दिन में, दस दिन में बीस यूनिट कर रही हैं। और यहाँ पर आप देखो थर्टीन मैन और चौबीस वुमेन बीस यूनिट कर रही हैं, कितने दिन में, चार दिन में, और ये कितने दिन में, दस दिन में। बातें क्लियर, ठीक है, यहाँ तक हमने समझा, ठीक है। यानी दस दिन में ये बीस यूनिट कर रहा है, ये चार दिन में बीस यूनिट कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से सोचो कि अगर मैं चाहता हूँ कि ये चौबीस बन जाए तो कैसे चौबीस बनेगा, अगर मैं इसमें तीन से मल्टीप्लाई कर दूँ तो चौबीस बन जाएगा, यही तो बात होगी, ठीक है। तो फाइनली मैं क्या करता हूँ, देखो तीन छक्के अठारह मैन, यानी तीन गुना करता हूँ तो तीन आठे चौबीस वुमेन हो गई, चौबीस वुमेन। तो आप जैसे ही यहाँ पर तीन से मल्टीप्लाई करोगे ना तो उनका काम भी क्या होगा, बढ़ जाएगा, तीन गुना हो जाएगा दस दिन में। तो कितना यूनिट हो जाएगा, सिक्सटी यूनिट्स, बोल सकते हैं ना, क्योंकि काम भी तो ज़्यादा करेंगी। अगर मान लो कि आदमी बढ़ गए और मैन बढ़ गया तो काम भी तो ज़्यादा होगा, तीन से बढ़ा तो सिक्सटी यूनिट होगा, कितने दिन में, दस दिन में, बोल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा आपका, थर्टीन मैन चौबीस वुमेन, ये कितना काम कर रही हैं, बीस यूनिट चार दिन में, बोल सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से देखो, ठीक है, तो अगर ये दस दिन में सिक्सटी यूनिट कर रहे हैं तो एक दिन में कितना करेंगे, छः यूनिट, और ये एक दिन में कितना करेगा, पाँच। तो हम सीधे यहाँ पे लिख देंगे छः यूनिट, एक एक दिन का हिसाब कर देंगे, बात क्लियर। यहाँ पे कितना हो जाएगा, पाँच यूनिट, ओके, यानी छः यूनिट्स और पाँच यूनिट, ठीक है। अब फाइनली हम इसको माइनस कर देंगे तो वोमेन वोमेन गायब हो गया, और यहाँ पर पाँच मैन और यहाँ पर एक यूनिट, ठीक है। तो एक मैन कितना करेगा एक दिन में, वन बाई फाइव यूनिट। एक मैन कितना करेगा एक दिन में, वन बाई फाइव यूनिट्स। यहाँ तक हमें ये चीज़ें समझ में आ गई, ठीक है। तो एक मैन जब एक दिन में वन बाई फाइव यूनिट्स करेगा तो यहाँ पे कितने मैन है, टेन मैन। तो टेन मैन रोज़ कितना करेंगे, टू यूनिट्स। कितना करेंगे, टू यूनिट्स। यानी टेन मैन रोज़ कितना करेंगे आपके, टू यूनिट्स, क्योंकि एक मैन एक बटे पाँच कर रहा है ना, क्योंकि यहाँ पे एक ही मैन की वैल्यू आई है। तो एक दिन में दस मैन दो यूनिट करेंगे। आपका टोटल काम कितना था, बीस यूनिट। तो दो को बीस से डिवाइड कर दो, that is finally ten day, ठीक है। ऐसे भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो बस सिंपल सी बात है कि आप एलसीएम निकालो, टोटल काम मिलेगा बीस यूनिट्स, ठीक है। उसके बाद आपको करना है क्या, ऐसे लिख लो, ठीक है। अब आपको ये एक कैसी प्लानिंग करनी है कि दस दिन में बीस यूनिट कर रहा है, ये चार दिन में बीस यूनिट कर रहा है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब मुझे क्या करना है कि कोई एक इसमें से बराबर करना है, तो मैंने इसमें तीन से मल्टीप्लाई कर दिया, आठ तीन चौबीस, ठीक है। तो तीन से जैसे ही मल्टीप्लाई करोगे तो तीन में सब में होगा, इसमें भी होगा, इसमें भी होगा, और यहाँ पे तीन हो जाएंगे ना, दस दिन में तीन लोग बढ़, यानी जितने लोग बढ़ेंगे तो यूनिट्स भी तो बढ़ेगा। तो फाइनली देखो यूनिट्स क्या हो गया, बढ़ गया आपका। यहाँ पर मैं लिखा था, हटा दिया हूँ, ठीक है।
अगर आप इसको यहीं से एक दिन कर दे तब भी हो जाता, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखते हैं कि एक दिन में दो यूनिट्स होता है और इसका एक दिन में पाँच यूनिट, ठीक है, यही बोलते हैं ना। अब मैंने क्या किया, तीन से मल्टीप्लाई किया तो देखो तीन दूनी छः, और ये ऐसे ही रहता और ये कैंसिल हो जाता, ठीक है, बातें क्लियर। अब यहाँ से पाँच मैन एक दिन में एक यूनिट, तो एक मैन एक बटा पाँच यूनिट, तो दस मैन है तो एक दिन में कितना करेंगे, टू यूनिट्स। टोटल काम कितना है, बीस यूनिट, बीस में टू से डिवाइड कर देंगे, दैट इज योर आंसर, ठीक है। तो ये भी अप्रोच आप लगा सकते हैं। इसी प्रकार हम थर्ड क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, यहाँ पर है आपका गर्ल्स और बॉयज़ का, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं टोटल काम कितना होगा, इनका एलसीएम यानी एट्टी यूनिट्स। तो अब आप यहाँ ध्यान से ध्यान से देखो तो एक दिन में ये कितना करेंगे, एक दिन में ये चार यूनिट्स और ये एक दिन में पाँच यूनिट, यही बोलेंगे ना। अस्सी यूनिट टोटल काम हो गया, मैंने एलसीएम निकाल के सेट कर लिया। तो आप यहाँ पर ध्यान से देखो ये दो इक्वेशंस हैं आपके, ठीक है, ये दो इक्वेशंस हम लिख लेते हैं यहाँ पे, four girls plus five boys equal to four unit, एक एक दिन की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। मैंने इसको डिवाइड कर लिया क्योंकि ये बीस दिन में अस्सी यूनिट कर रहे हैं, तो एक दिन में कितना करेगा, चार यूनिट, ये सोलह दिन में अस्सी यूनिट, तो एक दिन में पाँच यूनिट, पाँच हिस्सा करेंगे। किसी काम बहुत बड़ा अस्सी अस्सी यूनिट का काम है तो पाँच यूनिट करेंगे, ठीक है। तो अस्सी girls, eight girls, four boys equal to five unit, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। तो आप ध्यान से देखो इसमें सब कुछ कटा सकते हैं तो कट सकता है, कैसे, ये फोर है ये एट है, हम दो से मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है। तो फाइनली होगा क्या, ये फाइनली आपका एट जी हो जाएगा, ठीक है। ऊपर वाला क्वेश्चन है, ये वाला क्या होगा टेन बी, और ये भी क्या हो जाएगा, यूनिट बढ़ जाएगा क्योंकि आप दो से मल्टीप्लाई कर रहे हो ना। ये एक दिन के लिए काम था, ये भी एक ही दिन के लिए, एक एक दिन पे सेट करना है आपको, ठीक है। दोनों बराबर बात होगी, एक एक दिन के लिए। दो से क्यों मल्टीप्लाई करोगे, कट जाएगा, माइनस कर देंगे, ठीक है। दस में से चार गया छः, और यहाँ पर आठ में से पाँच गया तीन यूनिट। तो एक बाई का काम कितना आएगा, आधा यूनिट्स, यानी एक बाय एक दिन में कितना करेगा, आधा यूनिट्स। क्यों एक दिन बोला, क्योंकि एक एक दिन से ही हम कर रहे हैं, ठीक है, माइनस, यानी एक बाय एक दिन में आधा यूनिट्स करेगा, ठीक है। यहाँ तक बातें आपको क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। तो जब एक बाय एक दिन में आधा यूनिट्स करेगा, ठीक है, तो आप कहीं यहाँ पर रख दो, पुट कर दो, यहाँ पर पुट कर दो, तो एक बाई के वैल्यू आधा यूनिट्स रखोगे तो दो आएगा, दो उधर जाएगा तो तीन, तो एक गर्ल कितना करेगी, तीन बटे आठ यूनिट्स, ठीक है। आप सॉल्व कर सकते हो किसी क्वेश्चन में पुट करके। एक बाई का आधा यूनिट यहाँ पर रखो, दो, दो उधर जाएगा तीन, तो एक गर्ल का तीन बटे आठ यूनिट, ठीक है। यहाँ से मुझे क्लियर हो गया। तो टोटल काम कितना है मेरा, अस्सी यूनिट्स। कौन करने वाला है, दो गर्ल और दो बॉय। तो दो गर्ल्स कितना करेंगे, दो, दो गर्ल्स, एक गर्ल तीन बटा आठ यूनिट एक एक दिन में, तो दो गर्ल एक दिन में कितना करेंगे, थ्री बाई फोर यूनिट्स, और दो बॉय कितने दिन में करेंगे, एक यूनिट्स। तो एक दिन में ये दोनों मिलकर कितने करेंगे ये लोग दोनों, तो ये आपको हो जाएगा सेवन बाई फोर यूनिट्स, ठीक है। फाइनल टोटल काम कितना है आपका, अस्सी यूनिट। कितना है, अस्सी यूनिट। तो अस्सी में क्या करेंगे, सेवन बाई फोर से डिवाइड कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, यानी तीन सौ बीस बटे सात दिन में करेंगे साल, ठीक है। तो आप ऐसे कंसेप्ट भी यूज कर सकते हो एलसीएम के बेस के हेल्प से, ठीक है। बातें क्लियर।
ये एलसीएम मेथड से हमने इनका एलसीएम निकाल लिया। अब मैंने एक और तरीका बताया था कि एक गर्ल मान लो कि एक एक दिन में एक्स यूनिट करती है या वाई यूनिट्स करती है, तो ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है, हम समझते हैं ये, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पर एक्स और वाई कुछ नहीं सोचना है, अगर आप एक्स वाई याद नहीं करना चाहते तो आप बोल दो एक गर्ल एक दिन में वन जी करेगी और एक बॉय एक दिन में क्या करेगा वन बी, सीधे बोल दो। तो आपको कुछ करना ही नहीं है, सीधे इस स्टेटमेंट को ये आपस में क्या दिखा देना है, हमें क्या करना है, बस थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करना है कि हमें ये समझना है कि एक गर्ल एक दिन में जी यूनिट्स करेगी, ये समझ लेना है, और एक बॉय एक दिन में कितना करेगा बी यूनिट्स। बी यूनिट्स मतलब कोई वैल्यू होगा दो तीन चार, ठीक है, इतना। तो इसमें आपको कुछ करना नहीं, बस आप देखो ट्वेंटी डे में ये काम कर रहे हैं ना, तो मैंने बोला एक दिन में, एक दिन का ये यूनिट है, एक दिन का जी और बी, ठीक है। तो एक्स और वाई कुछ लेना ही नहीं, सीधे टेकअप। तो ट्वेंटी डे में कितना होगा, तो आप बोलोगे फोर्टी जी यूनिट्स, और ये कितना होगा सौ बॉय, ठीक है, ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, सॉरी इसमें एट्टी हो जाएगा क्योंकि आपको ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि बीस दिन की बात हो रही है, तो बीस दिन में अस्सी जी यूनिट्स पर होगा, यहाँ पर सौ बी, ठीक है। आप ये एक सेंस कर लो, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये सोलह, सोलह दिन है, तो सोलह दिन का मतलब इसमें सोलह से गुणा करेंगे, सोलह अट्ठे एक सौ आठ, फिर क्या हो जाएगा सोलह चौके चौंसठ बी, ठीक है। तो आप कुछ अगर नहीं समझना चाहते हो तो सीधे जितना डे दिया है उसमें गुणा कर दो, बीस चौके अस्सी, बीस पच्चीस सौ बी, और सोलह अट्ठे एक सौ आठ, सोलह चौके चौंसठ, इसको आपस में इक्वेट कर दो क्योंकि ये यूनिट्स आपस में इक्वल होंगे। और फाइनली हम इसको सॉल्व करेंगे तो देखो ये इधर आ जाएगा, तो इधर आपका बचेगा एक सौ आठ यानी अट्ठाईस जी, इधर आएगा तो ये इधर जाएगा तो बचेगा छत्तीस बी, ठीक है, आप देख सकते हो। तो यहाँ से आप बोल सकते हो बी बाई सिक्सटीन से अगर मैं एट में मल्टीप्लाई करूँगा तो यहाँ पे क्या आएगा वन ट्वेंटी एट, ठीक है, यहाँ तक बातें क्लियर। तो ये सिक्सटीन से हम इसमें मल्टीप्लाई करेंगे एट में, ये सिक्सटीन से तो वन ट्वेंटी एट, ठीक है, यहाँ तक बातें क्लियर। अब यहाँ से हम इसको माइनस करते हैं तो देखो ये गर्ल्स है, ये भी गर्ल्स है, तो ये इधर आएगा तो फोर्टी एट बचेगा, क्या बचेगा फोर्टी एट गर्ल्स और थर्टी सिक्स बॉय, ठीक है। आपको बॉयज़ से इधर ले जाकर माइनस करना है और गर्ल को इसमें से माइनस करना है, ठीक है, यहाँ तक हो गया। तो यहाँ पर आप देखोगे कि girls by boys equal to thirty six by forty eight, ठीक है, चेक कर सकते हो आप। तो यानी यहाँ पे होगा टू बाई थ्री, यानी गर्ल एक दिन में दो यूनिट्स करेगी तो बॉय कितना करेगा थ्री यूनिट्स करेगा। यहाँ तक बातें क्लियर हो गई, ठीक है। ये हम लोग का गड़बड़ हो रहा था, यहाँ पर वन ट्वेंटी एट हुआ क्योंकि सिक्सटीन में हम एट का मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ तक बातें क्लियर हो गई, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर टोटल काम कितना होगा, तो देखो दो गर्ल्स के लिए बॉय के लिए तीन, तो यहाँ पर दो गर्ल्स का मतलब एक सौ साठ यूनिट्स, तीन बॉयज़ यानी तीन सौ, यानी चार सौ साठ का, ठीक है, बोल सकते हैं ना, क्योंकि अगर आप ध्यान से देखो तो अस्सी अट्ठाईस अड़तालीस गर्ल्स और छत्तीस बॉय, ठीक है, गर्ल्स बाई बॉयज़ ये होगा छत्तीस बटे अड़तालीस, सॉरी यहाँ पर होगा आपका, सॉरी ये गड़बड़ हुआ है, बारह तिया छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, थ्री बाई फोर होगा, ठीक है।
तो यहाँ पर आप इसको कटा सकते हो, ट्वेल्व थ्री या थर्टी सिक्स, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, ठीक है। तो थ्री बाई फोर, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल काम कितना हो जाएगा, आठ तीन चौबीस, एक गर्ल का मतलब थी दो सौ चालीस और एक बॉय का मतलब चार, यानी चार सौ, यानी छः सौ चालीस टोटल क्या मेरा काम आ गया, टोटल यूनिट, ठीक है। तो अभी तक मैंने क्या किया सिंपली कि जो ये लिखा हुआ था डाटा ना, ये आपका डाटा, तो इस दोनों डाटा को मैंने क्या किया कि बीस सोलह का पहले एलसीएम वाला कंसेप्ट तो मैंने बता दिया, बीस सोलह था तो मैंने बोला चलो एक गर्ल एक दिन में जी यूनिट्स करती है और एक बॉय एक दिन में बी यूनिट्स, वही चल जाएगा जी और बी। तो भाई ये बीस दिन का कर रहे हैं तो बीस दिन का मतलब बीस चौके अस्सी जी, ठीक है। तो सिंपली आपको इसमें गुणा कर देना है, बीस पच्चीस सौ, सोलह आठ एक सौ अट्ठाईस, सोलह चौके चौंसठ, और इनको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा, और इनको फाइनली ऐसे सॉल्व कर लेंगे तो जी बाई बी यानी थ्री रेशियो फोर आ जाएगा, और उसके बाद टोटल काम कितना हो जाएगा छः सौ चालीस का। तो यहाँ पर पूछा है कि दो गर्ल्स और दो बॉयज़ कितने दिन में करेंगे, ठीक है। तो दो गर्ल्स का मतलब क्या है कि टू इंटू देखो तीन चार सात, यानी एक गर्ल और एक बॉय मिल के कितना करेंगे तीन चार सात यूनिट। तो यहाँ पर दो गर्ल्स दो बॉय है तो सात दूनी चौदह यूनिट करेंगे, ठीक है, चौदह यूनिट करेंगे। टोटल काम कितना है आपका छः सौ चालीस, और एक दो गर्ल्स और दो बॉय मिल के कितना कर रहे हैं चौदह यूनिट। तो ये दोनों लोग मिल के यानी दो गर्ल्स दो बॉय, उसका आपको कितने दिन में करेंगे तो छः सौ चालीस बटे चौदह, ठीक है, क्योंकि हम डिवाइड कर देंगे, that is your finally answer, ठीक है। तो आप दो अप्रोच आपने जाना, एक एलसीएम मेथड से और एक हम ये बोल देंगे कि एक गर्ल्स जी यूनिट्स कर रहा है, एक बॉय बी यूनिट्स कर रही है। तो चालीस बीस दिन किया तो बीस से मल्टीप्लाई कर देंगे। आप सिंपली सीधे अगर ऐसे क्वेश्चन है तो सीधे मल्टीप्लाई कर देना, बीस चौकासी बीस पच्चीस सौ आपस में इक्वेट कर देना, वहाँ से गर्ल और बॉय का रेशियो मिल जाएगा। और उसके बाद फाइनली पुटअप करके टोटल यूनिट कितना है वो निकाल लेना इसके हेल्प से, क्योंकि टोटल यूनिट देगा आपका, ठीक है। चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। देखिए थर्ड क्वेश्चन में क्या है आपका कि पाँच man six boy four womens one boy three man five boy, यहाँ पर तीन लोग हैं, मैन है, बॉय है और वुमेन है, यानी तीन टाइप्स के लोग हैं, ठीक है। और इनका डे दिया तो आपसे ये पूछा है, ठीक है। तो आप इसमें एलसीएम मेथड का भी अप्रोच लगा सकते हो, ठीक है। तो फाइनली एलसीएम इसका कितना होगा आप निकाल सकते हो, तो नाइन टू ज़ा एट्टीन सेवन वन ट्वेंटी सिक्स होगा, ठीक है, वह एक सौ छब्बीस। तो टोटल काम कितना होगा एक सौ छब्बीस यूनिट। तो छः दिन में ये कितना करेगा इक्कीस यूनिट, ये नाइन यूनिट्स, ये कितना करेगा चौदह यूनिट, ठीक है। आप डिवाइड कर सकते हो, यानी छः दिन में एक सौ छब्बीस कर रहे थे ना इतने लोग, पाँच मैन और सिक्स बॉय, तो एक दिन में कितना करेंगे इक्कीस यूनिट, क्योंकि छः से डिवाइड करेंगे तो एक दिन में इक्कीस यूनिट्स, कौन पाँच मैन और छः बॉय। यहाँ तक बातें क्लियर। तो हम ये लिख लेते हैं पाँच मैन छः बॉय इक्कीस यूनिट्स, चार women one boy nine units, three man five boy चौदह यूनिट, ठीक है। बातें क्लियर। अब यहाँ से आप ध्यान से समझो कि एक चीज़ क्या है वो कि अगर मैं कोई इसमें से बराबर दिख रहा है, देखो यहाँ पर ये मैन है, ये बॉय है, ये भी मैन है और ये भी बॉय है, ठीक है। ये चीज़ें आपस में हमको थोड़ी दिख रही है, तो इन दो इक्वेशंस का हम हेल्प ले सकते हैं, ये वाला ऊपर वाला और ये नीचे वाला, ठीक है। बातें क्लियर। तो इन इक्वेशंस का हम हेल्प लेंगे, क्या करेंगे, देखो यहाँ पर आपका क्या है, थ्री मैन है और ये पाँच मैन है, ठीक है। तो हम कुछ करते हैं, यानी पाँच से इसमें मल्टीप्लाई करते हैं, तीन से इस पर मल्टीप्लाई करते हैं, जिसके कारण किसी एक का हमें रिलेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो हम इसमें तीन से करते हैं तो तीन पचे पंद्रह मैन, तीन छः के अठारह बॉय, और इधर भी कर देंगे तिरसठ यूनिट, क्योंकि तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका काम भी तो बढ़ेगा, लोग बढ़ेंगे तो काम भी बढ़ेगा, सिंपल सी बात है, ज़्यादा यूनिट्स होगा। यहाँ पर पाँच तीन पंद्रह मैन, बचाओ पच्चीस और चौदह पच्चीस सत्तर मिनट चेक कर सकते हो आप, ठीक है। अब फाइनली आप माइनस कर दो तो नीचे वाला ज़्यादा है क्योंकि ये पच्चीस बॉयज़ हैं यहाँ पे, ठीक है। नीचे मैंने पाँच से मल्टीप्लाई किया, इसमें तीन से मल्टीप्लाई किया। आप समझने के लिए आपको बेसिक मैथ आना चाहिए थोड़ा मोड़ा, ठीक है। ये कैंसिल हो गया तो बचेगा कितना, सात बॉय, और यहाँ पे सात यूनिट, तो एक बॉय कितना करेगा, एक यूनिट्स, ठीक है। एक बॉय एक दिन में एक यूनिट्स, ठीक। यहाँ तक बातें क्लियर हो गई। अब मुझे क्या चाहिए था, बॉयज़ और मैन का आइडिया चाहिए था, ठीक है, यही तक मुझे बातें करनी थी, ठीक है। तो एक बॉय एक दिन में एक यूनिट, तो कोई इक्वेशन देखो जिसमें बॉय और मैन हो, तो आपका बॉय और मैन वाला ये रहा इक्वेशन, ठीक है। थ्री मैन फाइव बॉय चौदह यूनिट्स, ठीक है, यही था आपका equation, three man five boy चौदह यूनिट्स, ठीक है। तो एक बॉय एक दिन में एक यूनिट, तो पाँच बाय पाँच यूनिट बोल सकता है ना। तो इस इक्वेशन के हेल्प से क्या आ जाएगा, थ्री मैन इक्वल टू ये पाँच हो जाएगा, चौदह में से पाँच गया नाइन, तो थ्री मैन, तो एक मैन कितना हो जाएगा, थ्री यूनिट्स, यानी एक मैन थ्री यूनिट्स करेगा काम, एक मैन थ्री यूनिट्स। तो आपसे पूछा क्या है, दो मैन तीन बॉय कितने दिन में काम को करेंगे। तो देखो यहाँ पे एक बॉय एक दिन में एक यूनिट, क्योंकि ये एक दिन का आंसर आया एक यूनिट, यहाँ पे एक मैन एक दिन में तीन यूनिट्स, यानी तीन यूनिट्स करेगा। तो यहाँ पर दो मैन है तो कितना यूनिट्स हो जाएगा, दो तीन छः यूनिट्स, और यहाँ पे कितना हो जाएगा, तीन यूनिट्स, छः तीन नाइन यूनिट्स। टोटल काम कितना है, एक सौ छब्बीस है, तो एक सौ छब्बीस में क्या करेंगे, नाइन से डिवाइड कर देंगे, यानी चौदह दिन लगेगा, ठीक है। बातें क्लियर। तो आप इस कंसेप्ट का भी हेल्प ले सकते हो, यानी सिंपल सी बात है, एलसीएम मेथड, उसके बाद आपको एक एलिमिनेशन इक्वेशन आना चाहिए, जो कि क्या होता है कि यह एक लीनियर इक्वेशन होता है जिसमें हम एलिमिनेट करते हैं चीज़ों को, ठीक है। ये नेक्स्ट मेथड क्या था, जैसे हमने बोला था कि एक मैन को हम बोल देंगे एक यूनिट कर रहे हैं, यानी एक एम और एक बाय एक बी, ठीक है। तो वो मेथड भी हम, तो देखिए उस मेथड में क्या था कि मैंने बोला था कि सिंपल सी बात है, आप छः से सब में मल्टीप्लाई कर देना, छः पाँच से तीस मैन, छः छः के छत्तीस बी। मैंने ये तरीके बताया था क्यों मल्टीप्लाई किया, ठीक है। फिर यहाँ पे ये किसके बराबर हो जाएगा, चौदह चौके छप्पन वुमेन और चौदह बॉयज़ के बराबर। फिर ये किसके बराबर हो जाएगा, नौ तीन सत्ताईस मैन प्लस नौ पचे पैंतालीस पर। आप चेक कर सकते हो, नौ तीन सत्ताईस, नौ पचे पैंतालीस, छः पचे तीस, छः छः छत्तीस। ऐसा मैंने क्यों किया कि मैंने ये बोला कि एक मैन एक दिन में एम यूनिट्स कर रहा है, एक मैन एक दिन में एम यूनिट्स और एक बॉय एक दिन में बी यूनिट्स, तो छः दिन में कितना करेंगे, तो मल्टीप्लाई करेंगे छः एम छः पचे तीस, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ये वाली चीज़ें इससे बराबर है, है कि नहीं, तो हम सॉल्व इसको करेंगे, इसको और इसको, तो क्या होगा three man equal to nine boy, यानी एम बाई बी क्या हो जाएगा आपका थ्री बाई वन, यानी एम अगर तीन यूनिट्स कर रहा है तो बी कितना कर रहा है एक यूनिट्स। यहाँ तक ये बातें आपको क्लियर होगी, ठीक है। तीस में से सत्ताईस गया तीन और छत्तीस पैंतालीस नहीं, ठीक है। यानी एक आदमी तीन यूनिट्स कर रहा है तो एक बाय कितना कर रहा है एक यूनिट्स। यहाँ तक बातें क्लियर, ठीक है। तो टोटल कितना हो गया तीन एक चार यूनिट, ठीक है। आपसे पूछा क्या मैन और बॉय ही पूछा है ना, तो देखो पहले तो हम निकालेंगे टोटल काम कितना है, तो आप एम की वैल्यू तीन यहाँ पर रख दो और बी की वैल्यू यहाँ पर रख दो, क्योंकि किसी ऐसे इक्वेशन में रखना जहाँ पर मैन और बॉय मिले, यहाँ पर वुमेन वुमेन मत रखना क्योंकि वुमेन की वैल्यू हमें मालूम नहीं है, ठीक है। तो तीन तिया नब्बे और बॉयज़ का छत्तीस, यानी एक सौ छब्बीस यूनिट। टोटल काम कितना है आपका एक सौ छब्बीस यूनिट। अब यहाँ पर दो मैन है तो दो मैन कितना करेंगे, दो तिया छः और एक, एक बॉय एक दिन में एक यूनिट, तो तीन बॉय तीन यूनिट, तो छः तीन नाइन यूनिट। अब नाइन से इसमें डिवाइड कर देना, दैट इज़ योर आंसर. कितना डे, चौदह डे, ठीक है। तो आप इस मेथड का भी यूज कर सकते हो। सिंपल इसमें करना क्या होता है, जो डे होता है सीधे मल्टीप्लाई करो और सभी चीज़ों को इक्वेट कर दो, क्योंकि जितने काम होंगे सभी यूनिट आपस में बराबर होंगे। ये जितना यूनिट होगा वही इतना यूनिट होगा, ये यहीं पर उतना यूनिट होगा। अब हम देखेंगे कौन इक्वेट करने लायक है, इक्वेट करके हम एक रेशियो क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। बातें क्लियर। तो आपने इतना कुछ जाना, और ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो आप इन अटैम्प्ट को कर सकते हो, ऐसे क्वेश्चनों को ऐसे अटैम्प्ट लगा के। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार सब्सक्राइब जरूर करें।